नमस्कार, मेरा नाम है संजय कुमार और आप देखना शुरू कर चुके हैं द HD news. Madhubani में एक ही परिवार के पांच लोगों की हत्या के बाद जो है मामला तुल पकड़ लिया है। अब खुल के भोजपुरी के सुपरस्टार Pawan Singh भी खुलकर सामने आ गए हैं और मीडिया के सामने उन्होंने साफ तौर से कह दिया है कि बिहार सरकार जल्द ही गिरफ्तार करे। प्रवीण झा जो हत्यारा है वो पुलिस के चंगुल से अभी तक फरार है। वहीं Pawan Singh ने भी खुलकर कहा, बिहार सरकार से अपील की है कि जल्द से जल्द उसे पुलिस गिरफ्तार करे, लेकिन प्रवीण झा जो हत्यारा है वो पुलिस के चंगुल से फरार है। लेकिन पुलिस ने बड़ी कार्रवाई आज की है। उनके घर पर प्रवीण झा जो है हत्यारा, उसके घर की कुर्की जब्ती हो गई। लेकिन कल तक नेता सामने आ रहे थे और आज फिल्म के भोजपुरी के सुपरस्टार Pawan Singh भी सामने आ गए हैं और उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि जल्द से जल्द गिरफ्तारी हो और उनकी जो संवेदना है उन परिवारों के लिए जो एक ही परिवार के पांच लोगों की हत्या कर दी गई, नरसंहार हुआ है इस परिवार के साथ, जिसको लेकर Pawan Singh ने खुलकर चुनौती की है, उनके परिवारों के लिए संवेदना व्यक्त की है और उनके परिवारों से मिलने भी जाएंगे भोजपुरी के सुपरस्टार जो Pawan Singh है। अब देखना ये होगा कि क्या पुलिस उसे गिरफ्तार कर पाती है या नहीं। भोजपुरी के Pawan Singh ने क्या कुछ कहा है मीडिया से बात करते हुए उन परिवारों के लिए, जरा वो बात गौर से सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं।
पिछले दो तीन चार दिन से मन बहुत ही दुखी है। बिहार के Madhubani में जो घटना घटित हुई है उसे मैं कड़ी से कड़ी शब्दों में निंदा करता हूं और बिहार सरकार से मांग करता हूं कि दोषियों को जल्द से जल्द पकड़ा जाए और उन्हें कड़ी से कड़ी सजा दी जाए, ताकि इस तरीके की घटना दूसरे परिवार के साथ ना हो पाए। इसके अलावा मेरे पास कोई शब्द ही नहीं है। मैं पीड़ित परिवार के साथ हूं और आप लोगों से बहुत ही जल्द मिलने भी आ रहा हूं।